नमस्कार आप सब का स्वागत है विराट अनुष्का ने सूमवार को इटली में शादी कर ली मेरेज फंक्शन टसकनी इलाके में बोर्गो फिनेशित और रिजॉर्ट में हुआ ये रिजॉर्ट दुनिया का दूसरा सबसे महंगा रिजॉर्ट है अमेरिका के एक्स प्रेसिडेंट बराक उबामा, मिशेल उबामा के साथ यहां छुट्टी बिता चुके हैं बता दे कि विराट की नेट वर्थ 390 करोड और अनुष्का की नेट वर्थ 220 करोड है शादी के बाद दोनों की कुल जुवाइंट प्रॉपटी 610 करोड रुपे होगी विराट BCCI कॉंट्रेक्ट की एक ग्रेड क्याटेगीरी में शामिल है ग्रेड A की सालरी को 2 करोड से बड़ा कर 12 करोड किया गया है IPL के हर सीजन से विराट को तक्रीबन 14 करोड रुपे मिलते हैं कोहली दो आलिलशान घरों के मालिक है इनमें से एक मुंबई तो दूसरा दिल्ली में है मुंबई में मौजूद घर को उन्होंने 9 करोड रुपे में खरीदा था कोहली हेड अंशूल्डर, पैपसी, बूस्ट, हास्ट्रेक जैसे कई बड़े ब्रांड के लिए एड भी करते हैं विराट को लगजरी कारों का शौकीन भी बताया जाता है उनके पास कई लगजरी कार है जिनकी कीमत 9 करोड बताई जाती है वहीं दूसरी तरफ अनुष्का शर्मा एक एड के लिए एक करोड से ज्यादा चार्ज करती है जबकि एक फिल्म के लिए उनकी प्राइस मनी 5 करोड रुपे है कुल मिलाकर अनुष्का के पास लगभग 220 करोड रुपे की प्रॉपटी है पहला वेडिंग रिसेप्षन 21 दिसम्बर को दिल्ली में होगा यह विराट अनुष्का के रिष्टेदारों के लिए होगा दूसरा रिसेप्षन 26 दिसम्बर को मुंबाई में होगा यह बॉलिवुड और क्रिकेट वर्ल्ड की हस्तियों के लिए होगा मुंबई में होने वाले रिसेप्षन में सचिन तेंडूलकर, युवराज सिंग, भरभजन सिंग, रोहित शर्मा, महेंदर सिंग दोनी शामिल हो सकते हैं दोनों ने एक जैसे ट्वीट में लिखा, आज हमने एक दूसरे से वादा किया है कि हम जिन्दगी भर प्यार के बंधन में बंधे रहेंगे इस खबर को आपके साथ साजा करते हुए हमें वाकई खुशी हो रही है यह एक खुबसूरत देनी हमारे फैंस और वेल विशर्स की फैमिली के लवार सपोर्ट से और भी पास बन जाएगा हमारे इस सफर का आहम हिसाब बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया यह शादी इटली के टसकनी में बोर्गो फिनोसिये तो रिजोर्ट में हुई जहां यह शादी हुई उस रिज ओर्ट में 22 रूम है वहां 44 लोग ही रह सकते हैं मिलान शेहर से इसकी दूरी करीब 300 किमी है वहीं इटालियन स्टेशन सियनास से यहां मेह 34 किमी दूर है फोर्ब्स की लिस्ट के मताबिक बोर्गो फिनोसिये तो दुनिया की 20 सबसे मेहिंगी हॉलिडे लोकेशन्स में शामिल है यहां एक हफता बिताने के लिए कम से कम एक करोर रुपे चाहिए यहां का रिंट एक रात के लिए 6.5 शूनिय लाक रुपे से 14 लाक रुपे तक होता है